यूके में वो हो गया जो किसी ने नहीं सोचा था। सोचिए क्रिश्चियन कंट्री में क्रिश्चियन ही माइनॉरिटी में आ गए, तो अगर उनकी population कम हुई है तो किसकी population बढ़ी? तो population बढ़ी है मुस्लिम्स की। तो अब इससे ये सवाल उठ रहा है कि क्या यूके एक इस्लामिक स्टेट बन जाएगा? क्या कहता है यूके की सेंसस रिपोर्ट? बात करेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम स्वर्णा और आप देख रहे हैं uncut. अभी रिसेंटली यूके ने अपना सेंसस रिपोर्ट 10 साल बाद जारी किया है, जिसके हिसाब से यूके में Christian Population 50% से कम हो गई है। लेकिन इस रिपोर्ट में केवल यही शॉकिंग नहीं है, बल्कि ये रिपोर्ट ये भी बताती है कि लास्ट वन डिकेड में यूके में Muslim Population बढ़ी है। जहां यूके में 4.9% मुस्लिम हुआ करते थे, वो अब बढ़कर 6.5% हो गए हैं, यानी कि अब ब्रिटेन में 3.9 मिलियन मुस्लिम्स हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि जिस कंट्री के पीएम हिंदू हैं, वह हिंदू population कितनी है? तो ऑफिस फॉर नेशनल स्टैटिस्टिक्स के डेटा के हिसाब से यूके में हिंदुओं की population 10 लाख है। अगर इसे हम साल 2011 से कंपेयर करें तो 2011 में हिंदुओं की population रेट 1.5% थी, जो अब बढ़कर 1.7% हो गई है। लेकिन यूके में केवल हिंदू, मुस्लिम या क्रिश्चियंस ही नहीं रहते हैं, वहाँ कई और धर्म के लोग भी रहते हैं। तो यूके में सिखों की population 5,24,000 है। इसके साथ ही बौद्ध धर्म की आबादी 2.73 लाख से 2.71 लाख हो गई है। तो क्रिश्चियनिटी को छोड़कर बाकी सभी धर्मों के लोगों की आबादी बढ़ी है। इस डेटा से सबसे ज़्यादा परेशान अगर कोई है तो वो है यूके के क्रिश्चियंस। इसका रीज़न भी साफ है, क्योंकि अब अपने ही कंट्री में वो माइनॉरिटी में आ गए हैं। डेटा के हिसाब से इंग्लैंड और वेल्स में 46.2% यानी कि 2 करोड़ 75 लाख लोग क्रिश्चियन हैं। तो अगर 2011 के सेंसस रिपोर्ट से कंपेयर करें तो Christian Population में 13.1% की कमी आई है और अब टोटल population में केवल 46.2% लोग ही क्रिश्चियन हैं। तो ये अपने आप में एक चिंता का विषय है। इस मामले में यॉर्क के आर्क बिशप स्टीफन कॉन्ट्रेल का कहना है कि ये सच में चौंकाने वाला है। ब्रिटेन में क्रिश्चियंस की population तेजी से घटी है। उनका कहना है कि वहां पर एक्सपेंसिव कॉस्ट ऑफ लिविंग और यूरोप में जो वॉर चल रहा है, इन सबके बीच लोगों को रिलीजियस हेल्प लेनी चाहिए। यूके के सेंसस रिपोर्ट में एक और इंटरेस्टिंग बात सामने आई है, वो ये कि वहां पर क्रिश्चियन के बाद कोई धर्म नहीं, यानी कि नो रिलीजन वाली population सेकेंड नंबर पर है। वहां सेकेंड लार्जेस्ट population ऐसी है जो किसी रिलीजन में बिलीव ही नहीं करती। ब्रिटेन और वेल्स में 37.2% या 22.2 मिलियन ऐसे लोग हैं जो किसी रिलीजन में बिलीव नहीं करते। इसके साथ ही साथ 2011 से कंपेयर करें तो व्हाइट पीपल की population भी ब्रिटेन और वेल्स में कम हुई है। सेंसस रिपोर्ट पर ब्रिटेन के पीएम ऋषि सुनक का कहना है कि ब्रिटेन डाइवर्सिटी से भरा हुआ है और इसका सभी को welcome करना चाहिए, न कि इस पर चिंता जतानी चाहिए। लेकिन सवाल वही कि क्या अपने ही देश में अब माइनॉरिटी बन जाएंगे क्रिश्चियन? अगर इस पर ध्यान नहीं दिया गया तो क्या आगे आने वाले दिनों में ब्रिटेन नो रिलीजन या फिर इस्लामिक स्टेट बन जाएगा? ये ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब आने वाले समय में ही मिलेगा। लेकिन इस सब पर आपकी क्या राय है वो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें uncut को।